2015 में ग्रहों की दशा आपको नए अवसर प्राप्त कराने और नए रास्ते दिखाने में सहायक होगी, जिससे आपके जीवन में विकास एवं वृद्धि होने वाली है। नई योजनाओं में आप विषम समस्याओं का हल निकाल पाएंगे। आपको नई ऊर्जा और शक्ति का नया स्रोत प्राप्त होने की संभावना है। आपकी सामाजिक और कलात्मक मनोकामनाएं पूर्ण होंगी, जिसके द्वारा आप अपने नए मित्र बनाने में सफल होंगे और भविष्य में वही मित्र आपके व्यक्तिगत एवं व्यावसायिक कार्यों में आपकी तन मन धन से सहायता करेंगे। आपको सावधान रहना होगा कि आपको कहीं मंगल देव ग्रह या वरुण देव किसी अविवेकी कार्य करने पर निर्णय लेने का संदेश न दें। अपने बड़े लक्ष्यों की ओर अपना ध्यान रखें और सांस्कृतिक गतिविधियों पर बहुत ही कम ध्यान दें। इस वर्ष आप अपने जीवन में अपने सिद्धांतों और अपनी महत्वाकांक्षाओं की ओर अग्रसर रहेंगे। जो जो आगे बढ़ना चाहते हैं उनका यह संकल्प सरल और सरस होगा, किंतु अपने अपने संकल्प और विश्वास पर अटल रहें, नहीं तो गड़बड़ भी हो सकती है। अपने प्रतिदिन के कार्यकलापों सहित कई नए महत्वपूर्ण उन्नति के मार्गों को खोज निकालें। ग्रहों की दशा आप सभी के रास्ते में सहायक सिद्ध होगी। आपको अपने कार्य क्षेत्र में तथा जीविकोपार्जन स्थान में अपने छोटे बड़े लोगों का सहयोग मिलेगा, जिससे आप उनका सही मार्गदर्शन प्राप्त कर अपने जीविकोपार्जन में काफ़ी लाभ प्राप्त कर सकेंगे। जहाँ तक रिश्तों का प्रश्न है, अपनी इच्छाओं के बारे में सुनिश्चितता करें। जो आपके जीवन में कुछ अवरोधक कार्य रुके हुए हैं उनको आप शीघ्र कर सकते हैं। आपके प्रेम संबंधों के मामले में नए अवसर स्थिर होने की संभावना होगी। वर्ष के मध्य चरण में प्रेम और विवाह का अनुभव हो सकता है। जो अभी अविवाहित हैं उनके लिए वे अभी अपनी दिनचर्या को अच्छे कामों और उन्नति की ओर लगाएं। जो विवाहित हैं उनके घर प्रजा होने की संभावना होगी। रिश्तेदारों के साथ संबंध मजबूत बनाने से आपको उनकी सहायता भी मिल सकती है। व्यापार में आने वाले अवरोधों से सावधान रहें। आपको अधिक लाभ की प्राप्ति के लिए अधिक परिश्रम करना होगा। यहाँ तक कि आपको अपने व्यापार कार्य में बहुत अधिक समय देना होगा।
आपको अधिक लाभ की प्राप्ति होगी, किंतु खर्चे भी अधिक होंगे। इसीलिए परिश्रम ही आपके लाभ, क्रय विक्रय और उसमें संतोष ही आपकी सबसे बड़ी संपत्ति होगी। आपको अपने आय और व्यय के ब्यौरे आदि पर विशेष ध्यान देने की भी आवश्यकता होगी। आपके शरीर के अंदर एक नई ऊर्जा का विकास होगा और वह आपके शारीरिक, मानसिक और आत्मिक स्वस्थता का पूरा ध्यान रखेंगे। शारीरिक और मानसिक प्रयासों का अच्छा फल मिलेगा। अपने भोजन और खान पान पर विशेष ध्यान दें, क्योंकि उल्ट-पुल्ट और बाहरी भोजन से गैस आदि की शिकायत हो सकती है। अपने स्वास्थ्य और आत्मा की शांति व आनंद के लिए अपना ध्यान रखें और विश्राम भी करें। बहुत सारे कई विषयों में यह वर्ष आपके और आपके परिवार के लिए खुशियों का वर्ष हो सकता है। राशिफल 2015 में यह संकेत मिलते हैं कि अगर अभी आप अविवाहित हैं तो इस वर्ष आपका शुभ विवाह हो सकता है। आपका भविष्य रोजगार और विशेष कार्य के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है। इस वर्ष जो रोजगार में हैं उनकी पदोन्नति भी हो सकती है। 2015 वर्ष में आप अपने कामों के सिलसिले में इधर-उधर बहुत सी यात्राएं कर सकते हैं, जिसमें आपको सफलता मिल सकती है, परंतु कुछ में असफलता भी मिलने की संभावना है। इसीलिए ध्यान से और सोच विचार कर निर्णय लें। धन प्राप्ति की स्थिति सही होगी, किंतु उसका व्यय सोच विचार करके करना होगा, नहीं तो हानि भी हो सकती है। स्वास्थ्यता में कभी-कभी मौसम के अनुसार अस्वास्थ्यता भी हो सकती है, जिसके लिए खुद ही सावधानी बरतें। शिक्षकों और विद्यार्थियों के लिए यह वर्ष शुभ और फलदायी होगा। उनको अपने कार्यों में मेहनत करनी होगी। Kark राशि के लोगों को मंदिर में दान देना और गरीबों में ड्राई फल देना उपयोगी सिद्ध हो सकता है। यज्ञ द्वारा भगवान गणपति देव की पूजा से सुख, शांति और फल प्राप्त हो सकते हैं। AskGanesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।